हेलो व्यूअर्स, तो आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ suryakala की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। दिवाली के टाइम हम इसे इजीली अपने घर पे बना सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले इसकी ingredients देख लेते हैं और अब शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे maida. उसके बाद इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक। उसके बाद हम इसमें एक से दो चम्मच डालेंगे ghee. Ghee इसमें डालने के बाद हम सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिलाएंगे। Ghee, नमक मैदे में अच्छी तरह से मिल जाए इसका ध्यान रखें। इसे हाथों से एकदम अच्छी तरह से मिलाते रहें। उसके बाद हम इसको इस तरह से करेंगे। अगर ये ऐसे हो तो ये बहुत ही अच्छा इंडिकेशन है कि आपके suryakala बहुत ही खस्ता बनने वाले हैं। अब हम इसमें ज़रा ज़रा सा पानी डाल के एक डो रेडी कर लेंगे। हमें सिंपल सा पूरी की तरह डो बनाना है। ज़्यादा कम पानी का इस्तेमाल करते हुए ज़्यादा पानी इसमें ना डालें। तो देखिए डो हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब डो हमारा रेडी हो चुका है तो इसे हम रख देंगे एक साइड में। कम से कम 20 मिनट के लिए इसे एक साइड में हम रख देंगे। तब तक हम लोग sugar सिरप बना लेते हैं। इसके लिए हम लोग लेंगे पानी। जितना पानी ले उतना ही चीनी ले। मैंने यहाँ पर एक कटोरी पानी लिया है और उसी से न माप के मैंने एक कटोरी चीनी भी लिया है। अब इसे इसे अच्छे से डिज़ोल्व होने दें, घुल जाने दें इसको इसमें। जब ये अच्छे से मिल जाएगा तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। तब आप इसमें elaichi डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे elaichi को तोड़ के डाला है, आप चाहे तो इसका पाउडर भी बना सकते हैं। पाँच मिनट का उबाल आने का वेट करें। उबाल आ जाने के बाद चेक कर ले कि क्या आपका sugar सिरप अच्छे से रेडी हो चुका है। मेरा बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है। तो अब मैं कर दूंगी गैस के स्टोव को बंद और इसे एक साइड में मैं रख दूंगी। अब चलते हैं khoya की स्टफिंग्स के लिए। ये होममेड khoya है। आपको अगर होममेड khoya की रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। अब मैं इसमें डालूंगी पाउडर sugar. पाउडर sugar डालने के बाद इसे थोड़ा मिला देंगे। और अब मैं इसमें डालूंगी kidmish. अगर आपको kidmish के अलावा और भी कुछ डालना है तो आप इसमें ज़रूर डाल सकते हैं। अब इन सबको हम लोग हाथों से अच्छे से मिलाएंगे।
अच्छे से इसको हाथों से मिलाते रहेंगे। इसका भी हम एक डो की तरह रेडी कर लेंगे। ये अभी मैंने फ्रिज से निकाला था, इसलिए ये ऐसा था। डो बन जाने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। देखिए, बिल्कुल इस तरह से। अब हम इसके छोटे छोटे बॉल बना लेंगे। आपको जिस साइज़ का suryakala चाहिए उसी हिसाब से आप अपना बॉल बनाएं। देखिए, बिल्कुल इस तरह से सारे बॉल्स रेडी हो चुके हैं। अब हम चलते हैं हमारे डो के पास, क्योंकि हमारा 20 मिनट हो चुका है। ये देखिए, हमारा डो 20 मिनट के बाद अब हम इसे चार हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। ये दो हिस्सा हुआ इसका और अब इसके चार हिस्से। चार हिस्से में डिवाइड कर लेने के बाद हम इसके एक अच्छी सी लोई बना लेंगे। और अब हम लेंगे एक चकला, उसके ऊपर इस डो को रखेंगे और बेलन की मदद से इसे बेलेंगे। हमें इस डो को ना ही ज़्यादा मोटा और ना ही ज़्यादा पतला बेलना है। देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ। शेप ज़रूरी नहीं है, आप डो कैसे भी बेल सकते हैं। बेलने के बाद देखिए, ये कम से कम ऐसा होना चाहिए। अब हम एक ग्लास या किसी भी कटर की मदद से इसे गोल शेप में काट लेंगे। मेरे इस लोई में तीन कटेंगे तो इसलिए मैं तीन ही काट रही हूँ। अब हम इसे उठा लेंगे। ये जो बचा हुआ आटा है, आप इसकी फिर से लोई बना के इसको दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये जो कटे हुए पीसेस हैं, हम उनके साइड में ऐसे पतला पतला दबा देंगे उसको। देखिए, बिल्कुल इस तरह से। अब ऐसा करते हम सबको कर देंगे। इसके बाद हमने जो हमारा khoya का बॉल बनाया, हम उसको इसके बीच में रखेंगे और उसके बाद जो इसके ऊपर वाला है उसको रखेंगे। अब हम इन दोनों को पानी की मदद से सील करेंगे। ये स्टेप बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपने अच्छी तरह से इसको सील नहीं किया तो खोआ बाहर निकल सकता है और आपका suryakala अच्छा नहीं बनेगा। तो इस स्टेप को बहुत ही अच्छे से ध्यान दें। अब ये लगाने के बाद हम इसको अच्छे से सील कर देते हैं।
ये देखिए, बिल्कुल ही अच्छी तरह से सील हो चुका है। अब सील हो जाने के बाद मैं इसे एक शेप दूंगी, ऐसे कट और फोल्ड करते हुए, कट और फोल्ड करते हुए मैं इसे ऐसे करते जाऊंगी ताकि ये दिखने में भी बहुत सुंदर लगेगा। कट फोल्ड, कट फोल्ड, ये बहुत ही आसान है। तो देखिए कितना सुंदर ये suryakala रेडी हो चुका है। ऐसा ही करके हम सारे suryakala बना लेंगे। अब चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए। हीट oil आपका ज़्यादा हीट नहीं होना चाहिए। देखिए अब हम इसमें सारे suryakala धीरे-धीरे डाल देंगे। मैं कम से कम इसमें चार से पाँच suryakala डालूंगी। अब इसे अच्छे से पकने देते हैं। Suryakala पकने में थोड़ा टाइम लगते हैं, इसके लिए आपको थोड़े पेशेंस चाहिए। आप इसे बार-बार छेड़छाड़ ना करें, वरना ये फट सकता है और इसका khoya पूरा बाहर निकल जाएगा। इंतज़ार करें। देखिए अब ये अच्छे से बन के रेडी हो चुके हैं। अब जब ये अच्छे से इस गोल्डन कलर में आ जाए तब हम आप इसे बाहर निकाल लें और इसे sugar सिरप में यूँ इस तरह डाल दें। इसे कम से कम दस से पंद्रह मिनट तक sugar सिरप में छोड़ दें ताकि ये अच्छे से उसे एब्जॉर्ब कर पाए। दस से पंद्रह मिनट बाद ये कुछ इस तरह से दिखेंगे। ये पूरी तरह से सिरप को एब्जॉर्ब कर चुके हैं। तो चलते हैं अब इसे सर्व करने के लिए। देखिए ये कितने बढ़िया लग रहे हैं। तो आप भी इन्हें diwali के अवसर पर अपने घर पर ज़रूर बताएं, बनाएं और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को मेरी तरफ से happy diwali। Thank you.